izzatnagar मंडल का विद्युत परिचालन विभाग आप सभी लोको पायलट और सहायक लोको पायलट का स्वागत करता है। आज हम जानेंगे 3 फेज इलेक्ट्रिक लोको में Moisture Drain कहां कहां से किया जाता है। WAP seven और WAG nine लोको में कैब वन से कॉरिडोर में प्रवेश करने पर कैब के ठीक पीछे हमें एम आर वन टैंक देखने को मिलता है, जिसके ठीक नीचे की तरफ Moisture Drain कॉक लगा होता है, जिसके द्वारा हम एम आर वन का Moisture Drain कर सकते हैं। इसके बाद हम कॉरिडोर के रास्ते कैब टू की तरफ जाएंगे। रास्ते में दाहिने तरफ हमें न्यूमेटिक पैनल देखने को मिलता है। न्यूमेटिक पैनल दो टाइप के होते हैं, एक तो ई सेवेंटी टाइप और दूसरा C C B type pneumatic panel. अब हमें देखना है कि इस लोको में किस टाइप का न्यूमेटिक पैनल लगा है। यह E seventy type pneumatic panel है, जिसके पास में ही बेबी कंप्रेसर लगा होता है, जिसका Moisture Drain करने के लिए इसके पास में ही लगे Moisture Drain कॉक से Moisture Drain करते हैं। और अगर इस तरह का सीसीबी न्यूमेटिक पैनल है तो इसके ठीक पीछे रिजर्वायर लगा होता है, जिसमें मॉइस्चर स्टोर हो जाता है। हम इसके ठीक पास में लगे Moisture Drain कॉक से इसका Moisture Drain कर सकते हैं। इसके बाद हम पुनः कैब टू की तरफ जाएंगे और ठीक कैब टू के पीछे हमें एम आर टू देखने को मिलता है, जिसका Moisture Drain करने के लिए इसका Moisture Drain कॉक इसके ठीक नीचे ही लगा होता है। हम इसका भी Moisture Drain करके आपको दिखाते हैं। आगे हम देखेंगे कि एम आर टू के ठीक बगल में ही ऑक्सिलरी रिजर्वायर लगा होता है, जिसका Moisture Drain कॉक भी इसके ठीक नीचे ही लगा होता है। और अगर W A P five लोको है तो उसके सभी एम आर टैंक्स और ऑक्सिलरी रिजर्वायर लोको के अंडर फ्रेम में लगे होते हैं और उनके Moisture Drain कॉक भी उन्हीं के पास में लगे होते हैं।